नमस्कार, स्वागत है आपका INBCN की खास पेशकश खास मुलाकात में। ऊंची उड़ान ये कद कितना छोटा, ये कहावत यूं ही नहीं बनी है। इस कहावत का मूर्तिमंत उदाहरण जो है आज हमारे स्टूडियो में यहाँ पर मौजूद है। कला का जतन करना, कला के साथ में जीना और कला के साथ में जीते जीते समाज के लिए कुछ करने की चाह रखना, और सिर्फ चाह नहीं रखना, उसकी जिद रखना और उस जीत के लिए कला का जो है संवर्धन करना, ये खासियत है साची अरमरकर की, जो चाइल्ड आर्टिस्ट है और कार्टूनिस्ट और हमारे nagpur का नाम रोशन करने जा रहे हैं। साची, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे स्टूडियो में। बहुत बहुत साची, हमारे दर्शक आपको देख रहे हैं। साची एज अ कार्टूनिस्ट, ये, अ, सपना आपने कैसे देखा और कब आपको लगा कि आप कार्टूनिस्ट बन सकती हैं?
अ, मैं जब छोटी थी तब से मैंने अ, कार्टून और पोर्ट्रेट बनाना शुरू किया थ्री एंड हाफ इयर्स से।
साढ़े तीन साल की थी तब से आपने शुरू कर दिया।
हाँ। और मैं बनाती गई, फिर पापा को पता चला कि कर रही है।
हम्म, हम्म।
अ, जैसे अ, जब मैं छोटी थी तो एक दिन अ, मैं करती रहती थी, पापा को नहीं पता था, तो पापा हर जगह अ, मेरी बड़ी सिस्टर है उसको और मेरे भैया को ही हर जगह लेके जाते थे, जैसे कहीं एग्जी-, एग्जीबिशंस वगैरह होते हैं, तो मैं भी ज़िद करती थी कि मुझे भी आना है करके, और फिर पापा फिर मुझे भी लेके जाते थे, तो अ, वहाँ पे मुझे एंट्री नहीं देते थे कि छोटी है करके, पर मैं बहुत ज़िद अ, करती थी कि मुझे भी जाना है करके।
हम्म, हम्म। अच्छा। हाँ। अच्छा।
तो फिर उन्होंने मुझे एक बार ऐसी एंट्री दी और मैंने वहाँ पे बनाया, और फिर घर पे आके वो सेम चीज़ मैंने फिर से बनाई।
फिर से उसको, अ, रिहर्सल के तौर पर आपने करने की कोशिश की।
हाँ। और एक दिन पापा, मैं घर पे थी, अ, दरवाज़ा बंद करके अंदर अपना कुछ कर रही थी।
हम्म, हम्म।
अ, पापा आए, पापा को मैं दिखी नहीं घर पे, तो पापा ने मम्मी को पूछा कि साची कहाँ है, तो फिर उनको बताया कि अ, कमरे में है अंदर।
अच्छा।
अ, पापा ने बहुत आवाज़ दिया पर मैं दरवाज़ा नहीं खोला क्योंकि मैं मेरा सब कर रही थी उधर। हाँ।
कंसंट्रेशन लगा हुआ था आपका उस आपके चित्र के ऊपर में।
और जब मैंने पापा की आवाज़ सुनी तो मैंने तो बहुत देर तक दरवाज़ा ही नहीं खोला। फिर जब मैं खोल रही थी तब मैंने मेरा पूरा पैक करके द-, जो छिपा दिया।
छिपा दिया उसको कि कहीं डांट ना पड़े।
और फिर पापा ने दरवाज़ा खोला, फिर पापा ने मुझे पूछा कि इतना देर क्यों लगा दरवाज़ा खोलने के लिए, क्या कर रही थी?
हम्म, हम्म।
मैं बहुत डर गई कि मुझे अभी बहुत डांट पड़ेगी, तो मैंने थोड़ी देर बताया ही नहीं।
जी।
फिर उसके बाद मैंने पापा को दिखाया वहाँ से निकाल के, बट पापा को तभी भी विश्वास नहीं हुआ कि ये मैंने ही किया है।
हम्म। तुमने निकाला करके।
तो फिर, अ, फिर मैंने पापा को फिर पापा ने उसको गौर से देखा तो जो ड्राइंग है वो गीली थी।
हम्म हम्म।
तो तब उनको समझ में आया कि नहीं गीली है मतलब अभी-अभी ही बनाई है।
अच्छा।
तो फिर तब से हाँ, हो।
तो तब से पापा को पता है कि ह्या मुलीचे पाय पाळण्यात दिसतात। <laughs>
तो तब से पापा ने फिर हर जगह सपोर्ट करना शुरू किया और हर जगह मुझे लेके जाते हैं।
तो देखो कुछ ना कुछ कुछ पाने के लिए हम लोग कहते हैं कि कुछ मेहनत करनी पड़ती है और साढ़े तीन साल की उम्र में आपने ये जो है अपनी कला का जो है एक शुरुआत की जिसे आपके पापा ने भी नवाजा। पोर्ट्रेट पेंटिंग ये आपको मतलब हमने जो देखा है साची, आपने बड़े-बड़े लोगों की पेंटिंग्स निकाली है, पोर्ट्रेट्स निकाले हैं, जिसमें नितिन गडकरी जी हैं, मोहन भागवत जी हैं। तो इन लोगों से आपको क्या प्रेरणा मिलती है और आपने इन लोगों को ही कैसे चुना कि मैंने इनके पोर्ट्रेट बनाने चाहिए?
जैसे ये लोग हमारे देश के लिए बहुत अच्छा काम कर रहे हैं और बहुत लोगों को सपोर्ट भी करते हैं।
हम्म हम्म।
तो ये देखकर ऐसा लगता है कि बनाना चाहिए, तो इसीलिए मैंने बनाए उनके और जैसे नितिन गडकरी सर है उनको भी उनका दिया है। जैसे मेरा पहला जो कार्टून था वो नितिन गडकरी सर का ही मैंने बनाया था और उनसे बहुत बार मुलाकात भी हुई है उनके घर पे और मैंने उनका लाइव भी कार्टून बनाया है।
जी। हम्म हम्म। अच्छा, उनके सामने बैठ के आपने उनका कार्टून बनाया और बहुत खूबसूरत पेंटिंग हमने भी देखी और बहुत ही उम्दा बनाई है आपने।
हाँ, उनका इंटर तो ऐसे ही बस बनाती हूँ।
साची, जैसा मैंने शुरुआत में कहा था कि आप कला का संवर्धन तो कर ही रही है, लेकिन उसके पीछे आप कुछ मैसेज देने की भी बात कर रही हैं। टाइम्स ऑफ इंडिया में भी आपका एक अच्छा सा आर्टिकल आया था कि आप लोगों को प्रोत्साहित करती हैं कि वो ऑर्गन डोनेट करें और अपनी बॉडी डोनेट करें ताकि एक पीढ़ी के लिए वो उसका सदुपयोग हो पाए। ये आपके दिमाग में कैसे आई ये कल्पना?
जब मैं छोटी थी दस ग्यारह साल की तब मेरे बड़े पापा की बड़े पापा मेरे ग्रैंडफादर की एक्सीडेंट में डेथ हो गई थी।
जी। जी। जी।
तो तब मैंने मेरे आँखों से उनको देखा था उस स्पॉट पे, उनको ले जाते हुए।
ओ।
तब मेरे दिमाग में ख्याल आया कि इनकी बॉडी तो बहुत अच्छी थी, इनके ऑर्गन्स भी वर्किंग थे, सब अच्छा था और इनकी बॉडी को जलाया गया, जो कि फिर बाद में कुछ भी काम नहीं आया।
हम्म हम्म हम्म। हमेशा के लिए नष्ट हो गया वो।
हाँ, तो तब मैंने पापा को बोला कि अ, इनकी बॉडी तो बहुत अच्छी थी बट इनको जला दिया गया। अगर यही ऑर्गन्स हमने किसी ज़रूरतमंद को दिया होता तो उनके कितने काम आता। आज वो उन आँखों से देख पाते, उन ऑर्गन से देख पाते।
सही सोच है।
जो मेडिकल स्टूडेंट है, जो डॉक्टर की प्रिपरेशन कर रहे हैं, उनके लिए वो बॉडी काम आती।
उस पर वो स्टडी कर सकते, एक्सपेरिमेंट कर सकते थे।
हाँ, तो तब से ही मेरे दिमाग में वो आया और उस पे मैं काम कर रही हूँ।
हमने ये सुना है कि आप जब भी किसी विषय व्यक्ति विशेष का चित्रण करती हैं और तो आप उनको रिक्वेस्ट करती हैं कि वो भी अपनी बॉडी डोनेट करें या ऑर्गन डोनेट करने के लिए प्लेज लें।
हुँ, हुँ।
ये सच है हमने जो सुना है?
हाँ, जब मैं अ, जैसे बड़े सेलिब्रिटीज़ को उनका पोर्ट्रेट या कार्टून गिफ्ट करती हूँ, तो उनको ये प्रोत्साहित करती हूँ, अवेयर करती हूँ कि आपको ऑर्गन डोनेशन करना चाहिए।
हम्म हम्म।
उनमें से कई अ, सेलिब्रिटीज़ ने किया रहता है।
पहले ही कर कर चुके होते हैं वो।
हाँ, और बहुत से अ, बोलते हैं कि हम ज़रूर करेंगे अ, तो बहुत अच्छा लगता है सुन के।
आपने इतने जो कार्टून्स बनाए हैं, इतने व्यक्ति चित्रण के जो आपने चित्र बनाए हैं, तो इन लोगों के साथ में जब आप मिलते हैं, आप अमिताभ बच्चन जी से भी मिली, झुंड की शूटिंग के लिए जब वो nagpur आए थे, फिर संजय दत्त जी से आप मिली खासदार महोत्सव के लिए वो आए थे।
हुँ।
क्या आप कैसे अपना एक्सपीरियंस यहाँ पर बयां करेंगी इन लोगों के साथ में?
अ, इन लोगों से मिलती हूँ जब बहुत अच्छा लगता है। उनको अ, मेरे हाथ से बनाया हुआ कार्टून पोर्ट्रेट, जैसे संजय दत्त सर को भी उनका अ, कार्टून गिफ्ट किया था, वो तो देखकर बहुत खुश हो गए थे। अ, मैं जनरली जब कार्टून गिफ्ट करती हूँ तो अ, उनका प्रिंट आउट देती हूँ एंड ओरिजिनल पे उनका ऑटोग्राफ लेती हूँ। बट स
ताकि वो आप संग्रहित कर सके और आपका जो है एक एग्जीबिशन के लिए भी आपकी तैयारियाँ चल रही है कि साची ने इतने लोगों के जो है चरित्र चित्रण किए हैं और उनके ऑटोग्राफ के साथ में आपने जतन करके रखे हुए हैं।
हाँ। हाँ।
अ, आपने हाल ही में अपनी भारत की महामहिम राष्ट्रपति जी जो है nagpur आई थी, उनका भी एक सुंदर सा आपने चित्रण किया है। तो आप अगर उनको मिलती थी, दुर्भाग्यवश आपकी मुलाकात नहीं हुई, लेकिन हम कामना करते हैं कि जल्दी आपकी उनसे मुलाकात हो, तो अगर आप उनको मिलती तो आप उनसे क्या कहती?
अगर मैं उनसे मिलती तो मैं उनको मेरे जो मिशन है, जैसे मैं अवेयर करती हूँ लोगों को ऑर्गन डोनेशन के लिए, जैसे वो nagpur भी मेडिकल के प्रोग्राम के लिए ही आई थी, तो उनको उस बारे में बताती ताकि जैसे उनसे ये बात पूरे देश तक पहुँच सकती थी, क्योंकि मैं छोटी हूँ, मेरी बात ज़्यादा लोग सुनते नहीं हैं, बट उनके ज़रिए अगर मैं बताती तो पूरा देश सुनता और यही मैं उनसे बात करती।
जी। अ, आपने हाल ही में ये जो आप कार्टून तो बनाती हैं, चित्रण करती हैं, लेकिन हाल ही में आपने एक थ्री डी पेंटिंग की भी शुरुआत की है, ये आपको कैसे सूझा?
अ, जैसे वेस्टेज होता है, अ, लोग वेस्ट फेंक देते हैं कार्डबोर्ड के टुकड़े वगैरह, बट वही अगर उनसे हम कुछ नया क्रिएट करें तो वो बहुत काम आता है अपने।
जी।
जैसे वेस्टेज से कुछ अच्छी चीज़ बना के हम उसको बहुत अच्छे से क्रिएट कर सकते हैं, वो दिखने में भी बहुत अच्छी दिखती है।
तो यही मैंने बनाया।
साची, आप कार्टूनिस्ट तो है ही, एक अच्छी कलाकारा तो है ही, साथ में आप पढ़ाई भी कर रही हैं। तो पढ़ाई आपके लिए पार्ट टाइम है या पेंटिंग आपके लिए पार्ट टाइम है या दोनों ही आपके लिए इक्वली इंपॉर्टेंट है?
दोनों ही इक्वल इम्पोर्टेंट है बट जैसे पढ़ाई के बीच में कभी टाइम मिलता है तो मैं पेंटिंग करती हूँ।
अ, आपके समकक्ष जो स्टूडेंट्स रहते हैं, मतलब आपके फ्रेंड्स होंगे जो आपके साथ में खेलते हैं और पेंटिंग के साथ-साथ में आपने भी खेल-कूद में भी तो हिस्से लिए होंगे, तो वो बचपन अ, आपने जिया है उसमें कहीं आपको रिग्रेट है कि यार एक आम बचपन जो था खेलते-कूदते वो भी आपने जिया है या उसमें कहीं आपको रिग्रेट है?
नहीं, मैंने मेरा बचपन भी जिया है और जो बचपन में चीज़ें करनी चाहिए जैसे मैंने की है इतना सब अचीव किया है वो भी किया है और साथ में जैसा बचपन है वैसे भी जिया है।
बड़ी होके साची क्या बनना चाहती हैं?
बड़ी होके तो इसी फ़ील्ड में कुछ करना है और हाँ।
पेंटिंग कहें या, या कार्टूनिस्ट के फील्ड में ही आपको अपना नाम कमाना है?
हाँ। हाँ।
लीजेंडरी पर्सन जो है जिनके पीछे पूरा भारतवर्ष दौड़ता है और आज भी उतने एक्टिव पर्सन है अ, हिंदी फिल्म जगत के अमिताभ बच्चन जी। अ, अमिताभ बच्चन जी से जब आप मिली साची तो कैसा था, मतलब वो अ, कैसा अप्रोच था अमिताभ बच्चन जी के साथ में आपका?
मुझे इस बात की बहुत खुशी है कि पूरी दुनिया, सारे लोग अमिताभ सर का ऑटोग्राफ लेने के लिए दौड़ते हैं, पर अमिताभ सर ने खुद मेरा ऑटोग्राफ लिया और मेरे से आके बात की और उनको मेरा बनाया हुआ कार्टून बहुत अच्छा लगा और मेरे बारे में कुछ भी अचीवमेंट मेरा सुनते थे तो वो हर बात पे कहते थे एक फ़ोटो हो जाए, एक फ़ोटो हो जाए।
बिल्कुल। क्या बात है। <laughs>
तो बहुत खुशी हुई उस पल में मुझे।
तो ये थी हमारे साथ में अ, साची अरमरकर जो कि nagpur की कलाकारा है, कार्टूनिस्ट है। बहुत से इसने चित्रण किए और इतने खूबसूरत चित्रण किए हैं कि जो देखते ही उस पर आंखें जो है अपनी स्थिर हो जाती। सिर्फ चित्रण ही नहीं किए हैं, लेकिन चित्रण के साथ-साथ में एक प्यारा सा संदेश भी साची सबको देना चाहती है कि हमने समाज के लिए कुछ करना चाहिए। संदेश ये है कि हमने अपने ऑर्गन डोनेट करने चाहिए, हमने अपनी बॉडी डोनेट करने चाहिए। इससे होगा क्या, इससे आने वाली पीढ़ी जो है सुदृढ़ हो पाएगी, कुछ हम जान बचा पाएंगे, जो अ, अ, ऑर्गन्स के लिए वेटिंग में है उनको शायद हम ऑर्गन दे पाए। आपका मेरा सबका ये कर्तव्य बनता है कि हम इस पर सोचे जरूर अपने ऑर्गन डोनेशन के लिए। साची, आपके और आपके भविष्य के लिए हम बहुत बहुत शुभकामनाएं देते हैं और धन्यवाद आप हमारे स्टूडियो में आए और बहुत प्यारी सी बातचीत होगी आपके साथ में। धन्यवाद।